The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। जूनियर शिक्षक भर्ती की परीक्षा में अब मात्र दो दिन बचे हुए हैं। इन बचे हुए दो दिनों में हमें अधिक से अधिक प्रैक्टिस सेट लगाना है और इसी उद्देश्य से आपका जो सेकंड पेपर है सामाजिक अध्ययन, उसके टोटल सौ प्रश्नों का हम लोग यहाँ पर प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं और इस सौ प्रश्नों के प्रैक्टिस सेट को बिल्कुल एक नए तरीके से हम लोग सॉल्व करेंगे। नया तरीका ये है कि जिस प्रकार आप अपने परीक्षा कक्ष में बैठकर प्रश्नों को सॉल्व करते हैं, पहले आप प्रश्न पढ़ते हैं, फिर विकल्प पढ़ते हैं, फिर जो आपको विकल्प सही लगता है ओ एम आर सीट पर उस पर जाके आप गोला भरते हैं। तो यही काम यहाँ पर करना है, प्रश्न भी आपको पढ़ना है, विकल्प भी आपको पढ़ना है और जो भी आपको सही आंसर लगे उसको कमेंट बॉक्स में लिखते चलना है। यानी कहने का मतलब ये है कि जिस प्रकार आप प्रश्न परीक्षा दे रहे हैं वो आपको फीलिंग आती है, सेम उसी प्रकार से यहाँ पर आपको सॉल्व करना है। उसका ये ऐसा क्यों कराया जा रहा है, उसका कारण ये है कि परसों से तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब है और बाकी के बचे हुए दो दिनों में हमें अधिक से अधिक वीडियो बनानी है, इसलिए अगर ये अगर तरीका नहीं अपनाएंगे तो हम ढेर सारी वीडियो नहीं बना सकते हैं। तो चलिए बहुत हो गई बातें, अब अपने प्रश्न को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का अपना पहला प्रश्न। चलिए, कुतुब मीनार के निर्माण में किसने योगदान नहीं दिया था, यही बताना है। पहला प्रश्न बहुत ही आसान है, आपका विकल्प सी वाला अलाउद्दीन खिलजी बिल्कुल सही रहेगा। बहुत ही स्पीड में आपको प्रश्न पढ़ना है, विकल्प पढ़ना है और आंसर देना है। हम लोग जरा सा भी रुकने वाले नहीं हैं, स्पीड अपनी कम नहीं करेंगे। यहाँ पर भी आपका सी वाला विकल्प अलाउद्दीन खिलजी बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं तीन नंबर पर, सुल्तानगढ़ी किसका मकबरा है, तो ये है नासिरुद्दीन महमूद का, विकल्प डी वाला आपका सही रहेगा। चौथे नंबर में क्या आपका प्रश्न सही हो सकता है? चौथे नंबर में विकल्प जो सही रहेगा वो है मूर्ति पूजा, विकल्प बी आपका बिल्कुल सही है। पांचवें नंबर पर चलते हैं, दीन इलाही अकबर की मूर्खता के स्मारक था, बुद्धिमत्ता का नहीं, यह किसने कहा था? तो ये कहा था बी ए स्मिथ महोदय ने, विकल्प आपका सी वाला बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं छठे नंबर पर, एक मिनट आप प्रश्न पढ़िए और विकल्प बताने की कोशिश करिए। हम्म तो छठे नंबर में जो आपका आंसर होगा वो आपका विकल्प विकल्प बी होगा, परांतक प्रथम, ये वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। सातवें नंबर पर चलते हैं, क्या आपका आंसर है होगा? महापरिनिर्वाण सूत्र, विकल्प ए आपका बिल्कुल सही रहेगा। आठवें नंबर का आंसर बताइए।
चतुराईपूर्ण निष्क्रियता ये नीति किसकी थी? तो ये नीति थी जॉन लॉरेंस की। विकल्प सी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। आठ नंबर के प्रश्न के लिए नौवें नंबर पर बढ़ते हैं। दसवें नंबर में, सॉरी नौवें नंबर में क्या आपका आंसर हो, हो सकता है? यहाँ पर आपका विकल्प ए नागार्जुन कोंडा बिल्कुल सही रहेगा। फटाफट प्रश्न को पढ़िए और विकल्प पढ़िए और आंसर बताते चलिए। दसवें नंबर में आपका क्या सही हो सकता है? देवदासी प्रथा किसके कारण खत्म हुई थी? तो यहाँ पर आपका मुत्तु लक्ष्मी रेड्डी विकल्प ए वाला बिल्कुल आपका सही रहेगा। ग्यारह नंबर पर चलते हैं। ग्यारह नंबर में आपका डी वाला विकल्प अकबर सही है। बारह नंबर पे आप प्रश्न देख लीजिए। कालाक्रम, कालाक्रम के अनुसार में इन्हें सजाना है। बारहवें नंबर में कौन पहले आया कौन बाद में आया ये लगाना है। तो इसमें क्या होगा, तराइन का जो पह-, सबसे पहले होगा तराइन का पहला युद्ध, प्रथम युद्ध, ठीक है, दिए गए विकल्पों में। फिर उसके बाद कुतुब मीनार का निर्माण होगा, ठीक है, और फिर आपका क्या होगा, राजधानी स्थानांतरण होगा जो कि आपका कुतुबुद्दीन ऐबक करेंगे, और फिर तैमूर का आक्रमण होगा नासिरुद्दीन महमूद के समय। तो यानी कि कुल मिला के आपका ए डी बी सी आपका विकल्प बन रहा है, तो ये आपका विकल्प बी में दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये फिर घुमा फिरा के तेरह नंबर का प्रश्न आ चुका है और इसका आंसर डी वाला अकबर हमारा सही रहेगा। चौदह नंबर पर चलते हैं, आपको जोड़ा मिलाना है। तो चलिए किसने किस इमारत का निर्माण कराया है इसका जोड़ा हम लोग चौदह नंबर मिलाते हैं। जामा मस्जिद और संभल में इसका निर्माण बाबर ने कराया था। दीन पनाह का निर्माण हुमायूं ने कराया था। अकबर ने जहांगीरी महल का निर्माण कराया था जो कि आगरा में है। जहांगीर ने एतमादुद्दौला का मकबरा जो बनवाया था। तो यानी कि सीधा सीधा आपको क्रम दिया गया है। अब यहाँ जहांगीर, जहांगीरी महल से अकबर कंफ्यूज मत होइएगा, ये बिल्कुल सही है। आपका इसमें सीधा सीधा जोड़ा है, वो आपका सीधा सीधा जोड़ा विकल्प ए में दिया गया है। पंद्रह नंबर का प्रश्न पढ़िए और आंसर बताने की कोशिश करिए। पंद्रह नंबर में हमारा विकल्प बी वाला बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर, सोलह नंबर पर। सोलह नंबर में क्या आंसर हो सकता है आपका? तो इसकी अध्यक्षता जो किया था टी माधवराव ने किया था। पहला वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। सत्रह नंबर पर चलते हैं। सत्रह नंबर में क्या होगा आपका सही? सत्रह नंबर में आपका पहला विकल्प कौडा, लॉर्ड क्लाइव बिल्कुल सही रहेगा। अट्ठारह नंबर पर चलते हैं।
तो किसने वकालत किया था भैया? हाँ, जो लाल किले पे मुकदमा चल रहा था हिंद आज़ाद हिंद फौज का, तो अट्ठारह नंबर में सप्रू साहब, टी वी सप्रू, ये हमारा बिल्कुल सही रहेगा। आगे उन्नीस नंबर पर चलते हैं। उन्नीस नंबर में आपके तीन कथन दिए गए हैं, कौन कौन सा सही है यही आपको बताना है। सॉरी, चार कथन है उन्नीस नंबर में। तो चारों कथनों में आपका पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये चारों सही हैं, यानी कि ये सभी सही हैं। विकल्प डी आपका बिल्कुल सही रहेगा। पाँच बीस नंबर पे आगे बढ़ते हैं। तो बीस नंबर में क्या आंसर हो सकता है? बीस नंबर का जो आंसर होगा वो दिलमुन होगा। दिलमुन विकल्प डी वाला आपका बिल्कुल सही रहेगा। ये वाला प्रश्न अपने पिछले प्रैक्टिस सेट में आ चुका है इक्कीस नंबर का, <clears throat> और इसका जो आंसर है वो कठ उपनिषद है। विकल्प सी वाला आपका सही है। बाईस नंबर पर चलते हैं। तो बाईस नंबर में डायोनीसियम, तो ये वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, चलिए अलवर संत, अलवर संत नहीं थे, ये आपको बताना है कौन जो है अलवर संत नहीं थे तेईस नंबर में। तो आपका तिरुज्ञान विकल्प डी बी वाला यहाँ पर बिल्कुल सही है। चौबीस नंबर पे आगे बढ़ते हैं। जन सुविधाओं पर व्यय होना वाला व्यय, विकल्प ए हमारा यहाँ पर सही है। यहाँ से आपके इकोनॉमिक्स के प्रश्न स्टार्ट हो चुके हैं। इकोनॉमिक्स थोड़ी सी बोरियत भरी रहती है क्योंकि ये कुछ ज़्यादा ही हार्ड है, लेकिन आप लोग प्रैक्टिस सेट छोड़ के मत जाइएगा, पूरा प्रैक्टिस सेट देख लिए, बहुत मज़ा आएगा। अभी जब हम लोग सॉल्व करेंगे ज्योग्राफी और पॉलिटी सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए पच्चीस नंबर का आंसर बताने की कोशिश करिए। तो पच्चीस नंबर में पहला वाला विकल्प सामाजिक असमानता बिल्कुल सही रहेगा। छब्बीस नंबर का क्या आंसर हो सकता है? छब्बीस नंबर में आपका विकल्प बी संरचनात्मक बेरोजगारी बिल्कुल सही रहेगा। सत्ताईस नंबर का ये ग्राफ है, लंबा चौड़ा सा ग्राफ है, इसको देखिए और इसमें सत्ताईस नंबर में क्या सही होगा ये बताने की कोशिश करिए। ये इस टाइप के हम लोगों ने प्रश्न नहीं पढ़े हैं क्योंकि वन डे एग्जाम की तैयारी किया है, तो ये आपके जो बी ए और एम ए में इकोनॉमिक्स पढ़ाई जाती है उससे संबंधित प्रश्न है। तो इस टाइप के प्रश्न पढ़ने की आदत नहीं है, लेकिन यहाँ पर आंसर बता देते हैं। आपका सी एन विकल्प भी आपका बिल्कुल सही रहेगा दिए गए प्रश्न के लिए। चलिए अट्ठाईस नंबर पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो अट्ठाईस नंबर में क्या आंसर हो सकता है? प्रश्न आप सभी लोगों ने पढ़ लेगा लिया होगा और आपका विकल्प बी वाला न्यूनतम कोष प्रणाली पर विकल्प बी वाला बिल्कुल सही रहेगा। उनतीस नंबर का आंसर बताने की कोशिश करिए।
क्योंकि इसे समझा जाता है वह किसी क्षेत्र तक सीमित है। विकल्प बी वाला आपका बिल्कुल सही रहेगा उनतीस नंबर में। और तीस नंबर का प्रश्न आप बताइए, एल एम वक्र में खिसकाव किस कारण से होता है? तो ये होता है आपका विकल्प बी, मुद्रा की आपूर्ति में वृद्धि होने के कारण। सॉरी, एक मिनट, एक मिनट, यहाँ पर ये गलत बटन दबने के कारण जो है स्क्रीनशॉट लेके चला गया है। ठीक है, तो आपका बी वाला विकल्प सही रहेगा। इकतीस नंबर पे क्या करना भैया, इकतीस नंबर में आपको जोड़ा मिलाना है, तो कौन किससे संबंधित है यही जोड़ा मिलाना। चलिए फटाफट हम लोग जोड़ा मिला लेते हैं। सीमांत क्रांति से संबंधित कौन सा है? तो सीमांत क्रांति में आपका जेवेंस भाई साहब का नाम आता है। गुणक तत्वक मॉडल से संबंधित कौन है? तो ये आपका सैमुअल्स भाई साहब का नाम आएगा। I S L M वक्र से संबंधित कौन है? तो ये हिक्स भाई साहब जाएंगे। और जो बचा है वो बचे वाले के पास में मिला दीजिए, यानी चार एक दो तीन का हमारा क्रम बन रहा है। चार एक दो तीन आपके पहले वाले विकल्प में दिया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बत्तीस नंबर का आंसर बताइए। तो बत्तीस नंबर में आपका विकल्प बी वाला बिल्कुल सही रहेगा। तैंतीस नंबर पे आगे बढ़ते हैं, क्या सही हो सकता है तैंतीस नंबर में? तो तैंतीस नंबर में आपका क्या सही हो जा हो सकता है? तैंतीस नंबर में आपका विकल्प डी सही रहेगा। चौंतीस नंबर के प्रश्न को देख लीजिए, इसमें क्या सही होगा? वक्र की बात हो रही है। फर्म संतुलन के अंतर्गत आने वाली दो शर्तें होती हैं और इन दोनों शर्तों में कौन-कौन सा सही है और क्या-क्या बताया जा रहा है यही आपको बताना है। तो ये जो दो शर्तें कहाँ पर होती हैं? ये दो शर्तें सभी बाज़ारों में होती हैं। विकल्प सी वाला आपका बिल्कुल सही रहेगा। पैंतीस नंबर पे आगे बढ़ते हैं। कथन है और ये कथन किसने कहा था यही आपको बताना है। और ये जो कथन है ये कीन्स महोदय का कथन है। ठीक है, छत्तीस नंबर पे आगे बढ़ते हैं, क्या सही हो सकता है? तो छत्तीस महोदय का, छत्तीस प्रश्न का जो कथन है वो भी कीन्स महोदय का ही कथन है। सैंतीस नंबर पे आगे बढ़ते हैं। सैंतीस नंबर में दो कथन है और इनमें से कौन सही है कौन गलत है ये आपको बताना है। तो थर्टी सेवन नंबर में जो पहला कथन है ये भी सही, जो दूसरा है ये भी सही, यानी कि दोनों सही, यानी कि आपका विकल्प सी वाला थर्टी सेवन नंबर में बिल्कुल सही रहेगा। थर्टी एट पे चलते हैं। सैनबेट के बारे में बताना है कि ये क्या है। तो ये केंद्रीय उत्पाद शुल्क होता है। विकल्प आपका सी वाला बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं अपने अगले उनतालीस नंबर के प्रश्न पर, और ये एक निम्नलिखित में से कौन असत्य है ये आपको बताना है। तो ये समीकरण दिए गए चार, कौन कौन सा समीकरण गलत है यही आपको बताना है। तो भैया इसमें आपका असत्य, ठीक असत्य बताना है, तो ये आपका पहला वाला, ठीक है, और ये दूसरा वाला और ये तीसरा वाला, तीन आपके गलत हैं, यानी कि आपका विकल्प ए वाला बिल्कुल सही रहेगा।
चलिए, जो कभी-कभी ये ऐसा मत सोचिएगा कि कोई प्रश्न आपको कोई ख़तरनाक लेवल पे प्रश्न मिल गया है तो आप अपना जो है कॉन्फिडेंस लेवल डाउन कर दीजिए, ऐसा मत सोचिएगा। आपके पेपर में ऐसा होगा, कम से कम 10-15 प्रश्न ऐसे मिलेंगे आपको जो आपको कंफ्यूज करेंगे, आपको लगेगा कि ये कहाँ से आ गया है, ये ऐसे प्रश्न तो हमने पढ़े ही नहीं थे। लेकिन कोई बात नहीं, 100% मेरिट थोड़ी बननी है, आपका पेपर 150 नंबरों का होने वाला है। अब कोई 150 में से 150 नंबर थोड़ी लाएगा, 120 नंबर भी आपका आ जाता है तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो यानी कि आपके पेपर में अगर 15 प्रश्न ऐसे आपको मिल जाते हैं जो आपको समझ में नहीं आते हैं कि ये कहाँ से आ गया है, तो 15 प्रश्न आप छोड़ दीजिए, कितना बचा, 135 बचा ना। अब 135 आपके वो प्रश्न आ रहे हैं जो आपने पढ़े हैं, तो 135 में से अगर आप 120 सही कर देते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो कहने का मतलब, अगर आप किसी भी परीक्षा में ऐसे प्रश्न आपको मिले जो आपका दिमाग ख़राब कर रहे हैं तो उनकी पहली लाइन पढ़कर ही आप निकल लीजिए, फुर्सत से निकल लीजिए, उसके चक्कर में ना पड़िए, क्योंकि यहाँ आपको टॉप नहीं करना है, 150 में से 150 नंबर नहीं लाना है, आपको 120 नंबर लाना है, ठीक है। 110, 120, 115, इसके 110 के ऊपर ही रहना है कुल मिला के, और सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। परेशान जाने ज़्यादा होने की यहाँ पर आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो जैसे ये वाला प्रश्न जो अभी हमने उनतालीस नंबर का पढ़ा है, ये भी उसी कैटेगरी का प्रश्न है कि ये कहाँ से दे दिया गया है, इसको हमें भी नहीं पता है, तो ज़्यादा परेशान ना रहिए, इसको छोड़ दीजिए ना, क्या दिक्कत है, ठीक है। ऐसा थोड़ी है कि आप मल पूरा सौर मंडल को टॉप करने वाले हैं, 150 में से 125 और एक सौ, सॉरी, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर नंबर लाने वाले हैं। अरे दो चार प्रश्न गलत तो होंगे ही, उसके चक्कर में ना पड़िए। 40 नंबर के क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर बताइए। 40 नंबर में 1949 आपका विकल्प सही रहेगा। 41 नंबर पर चलते हैं। 41 नंबर में कौन सा सही होगा? इकतालीस नंबर में प्रोफेसर अमर्त्य सेन, विकल्प डी वाला आपका सही रहेगा। बयालीस नंबर का बहुत ही आसान प्रश्न है, आंसर देने की कोशिश करिए और 2005 आपका विकल्प सही रहेगा। 43 नंबर पे चलते हैं, ये भी बढ़िया प्रश्न है 43 नंबर का। यहाँ पर आपका शिवरामन समिति ने राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना करने के बारे में अनुशंसा किया था। चौवालीस नंबर पर चलते हैं। सर्व शिक्षा अभियान कब चालू हुआ था भैया? तो ये उन्नीस सौ पंचान सॉरी दो हज़ार एक और दो हज़ार दो की बात है। विकल्प बी वाला आपका चौवालीस नंबर में बिल्कुल सही रहेगा। पैंतालीस नंबर पर चलते हैं। राष्ट्र, अच्छा देखिए पैंतालीस नंबर का प्रश्न फिर घूम फिर के दोबारा आ गया है, ठीक है, तो इसका पहला वाला विकल्प हमारा सही है ही है। छियालीस नंबर पर चलते हैं। अच्छा, इसमें कथन दिए गए हैं, कौन कौन सा सही है कौन गलत है ये बताना है। तो आप पहले क्या करिए कि विकल्पों को ध्यान से पढ़ लीजिए, ठीक। चार कथन दिए गए हैं, चारों में से कौन सही है कौन गलत है ये आपको बताना है। तो छियालीस नंबर में आराम से पढ़ लीजिए। तो छियालीस नंबर में आप विकल्प को अगर पढ़ रहे होंगे तो जो पहला वाला कथन है वो आपका सही है, यानी कि केवल फर्स्ट पहला सही है, विकल्प डी यहाँ पर हमारा छियालीस नंबर के प्रश्न के लिए सही रहेगा। सैंतालीस नंबर के प्रश्न पर आगे बढ़ते हैं।
अब हमारे ज्योग्राफी के प्रश्न स्टार्ट होते हो चुके हैं। ज्योग्राफी में मज़ा आएगा प्रश्न को सॉल्व करने में। तो भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल कहाँ पर है? तो सबसे ज़्यादा जो दलदली और लवणीय क्षेत्र पाया जाता है वो गुजरात वाले क्षेत्र में पाया जाता है। सबसे सर्वाधिक नमक यहीं से बनता है। अड़तालीस नंबर में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो अड़तालीस नंबर में सबको पता है सबसे लंबी तटरेखा किसकी है, गुजरात की है। एक स्थल जल डमरू मध्य, एक स्थल जल डमरू मध्य क्या है, यही आपको बताना है। तो 49 नंबर में आपका विकल्प बी, दो जल निकायों को अलग करने वाली भूमि के एक संकरी पट्टी को हम लोग स्थल जल डमरू मध्य के नाम से जानते हैं। 50 नंबर में आपका क्या आंसर हो सकता है? 50 नंबर का आपका पहला विकल्प बांग्लादेश बिल्कुल सही रहेगा। बलुआ पत्थर किसमें रूपांतरित हो जाता है? तो इक्यावन नंबर में आपका सी क्वार्टर्स आपका बिल्कुल सही रहेगा। नीली क्रांति किससे संबंधित है? बहुत ही आसान प्रश्न है बच्चों वाले। तो मछली पालन, सॉरी एक मिनट, मछली पालन से संबंधित आपकी नीली क्रांति होती है। प्रसिद्ध मत्स्य लैंड बैंक कहाँ पर है? तो ग्रैंड जो बैंक है वो आपका अटलांटिक महासागर में है। यहाँ पर अधिकांश मात्रा में मछलियाँ निकाली जाती हैं। मैनिनाट रेखा किसको अलग करती है? तो जो चौ मैनिनाट रेखा है वो फ्रांस और जर्मनी का बॉर्डर बनाती है। विकल्प सी आपका सही रहेगा। फटाफट क्वेश्चन को लगाना है, रुकना बिल्कुल नहीं है। सुनामी वार्निंग सेंटर कहाँ पर है? तो ये आपके हैदराबाद में है। भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? तो भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान ये नई दिल्ली में है। विभिन्न प्रकार के जीव जंतुओं, हरे पौधे सर्वाधिक संख्या में कहाँ पर पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक जो जैव विविधता पाई जाती है वो आपकी उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में पाई जाती है। विकल्प आपका सी सही रहेगा। अंठावन नंबर चलते हैं। कौन सा सागरीय तल को प्रभावित करता है? तो ये आपके तीनों यहाँ पर सही हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि ये जो आपने पिछले प्रैक्टिस सेट लगाए होंगे उसी के कुछ यहाँ पर घुमा फिरा के प्रश्न दिए गए हैं। 59 नंबर पर चलते हैं। किस झील के चारों ओर बसा गांव किस प्रतिरूप में आएगा? सॉरी, हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया प्रश्न है। तो ये आएगा आपका निहारकीय प्रतिरूप में आएगा। विकल्प सी वाला आपका बिल्कुल सही रहेगा। निम्न में से कौन सी मिट्टी जैव पदार्थों से भरपूर होती है? तो कौन सी होती है भैया? जैव पदार्थों से भरपूर जो है आपकी पर्वतीय मिट्टी होती है। पहला वाला विकल्प आपका सही रहेगा। इकसठ नंबर पर चलते हैं। भारत बांग्लादेश के बीच में चलने वाली रेलगाड़ी जो है वो मैत्री एक्सप्रेस प्रेस है। विकल्प बी आपका सही रहेगा। संभववाद के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? बासठ नंबर में, तो बासठ नंबर में आपका डी विडाल डी ला ब्लास आपका विकल्प डी वाला सही रहेगा। तिरसठ नंबर पर चलते हैं। ज्वालामुखी में जलवाष्प के अलावा मुख्य मुख्य गैसें कौन सी होती हैं? तो तिरसठ नंबर में आपका सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन होता है। विकल्प डी आपका बिल्कुल सही रहेगा। चौंसठ नंबर पे आगे चलते हैं। पारे जल विद्युत परियोजना कहाँ पर है? तो ये भैया है अरुणाचल प्रदेश में। ट्रिवार्थ के अनुसार सी एस प्रकार की जलवायु का क्या अर्थ होता है?
<clears throat> तो ये आपका भूमध्य सागरीय जलवायु से इसका मतलब होता है, पहला वाला विकल्प सही रहेगा। भारत में यूरेनियम कहाँ पर उपलब्ध है? तो यूरेनियम जो है भारत के ललितपुर, मतलब उत्तर प्रदेश के ललितपुर ज़िले में उपलब्ध है, लेकिन यहाँ पर इसका जो उत्खनन है इतना महंगा है कि उत्खनन किया नहीं जाता है। आगे बढ़ते हैं, 67 नंबर में बच्चों वाला प्रश्न है, जल्दी आंसर बताइए। ये आपका कानपुर विकल्प आपका सही रहेगा। 68 नंबर में क्या सही हो सकता है? तो 68 नंबर में मिन्सक आपका विकल्प डी सही रहेगा। 69 नंबर में क्या सही होगा, कौन सा? अच्छा, यहाँ पर आपके भारतीय संविधान से संबंधित प्रश्न आ चुके हैं, तो बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, इसको सॉल्व करने की कोशिश करिए। 69 नंबर में कौन सा आर्टिकल सही होगा? आर्टिकल 122 बिल्कुल सही रहेगा। 70 नंबर पे आगे बढ़ते हैं। एक तिहाई प्रतिनिधित्व का जो गारंटी देता है वो कौन सा आर्टिकल देता है पंचायतों में? तो 70 नंबर में देता है आर्टिकल 243 का जो पार्ट घा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इकहत्तर नंबर पर। इकहत्तर नंबर पर क्या करना भैया? राजनीतिक जीवन में भारत के प्रधानमंत्री पद पर एक से अधिक बार समयांतराल के बाद सुशोभित किया, तो कौन एक से अधिक बार जो है प्रधानमंत्री बने हैं ये आपको बताना है इकहत्तर नंबर में। चलिए सोच समझ के आंसर दीजिए, गलत मत करिएगा। यहाँ पर समयांतराल के बाद यानी कुछ गैप करने के बाद, ठीक है, तो यहाँ पर आप जवाहरलाल नेहरू को शामिल नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये लगातार प्रधानमंत्री थे। जो गैप गैप करके बने हैं उनको, उनके बारे में बात हो रही है। तो इकहत्तर नंबर में आपका गुलजारी लाल नंदा आएंगे, ये कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनते थे बार बार। इंदिरा गांधी आएंगी और अटल बिहारी वाजपेयी आएंगे, यानी तीन चार पाँच आपका सही रहेगा। तीन चार पाँच विकल्प सी में आपका दिया गया है। बहत्तर नंबर चलते हैं, लोक लेखा समिति के बारे में बताना है कि लोकसभा, राज्यसभा और और कुल टोटल कितने सदस्य होते हैं। तो बहत्तर नंबर में लोकसभा के पंद्रह, राज्यसभा के साथ कुल मिला के बाईस सदस्य होते हैं लोक लेखा समिति में। तिहत्तर नंबर पे आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए सेवेंटी थ्री नंबर में क्या आंसर हो सकता है? सेवेंटी थ्री नंबर में आपका विकल्प सी सात आपका बिल्कुल सही रहेगा। चौहत्तर नंबर में आप जो है प्रश्नों को पढ़ के दो कथन दिए गए हैं, उसके बाद आपका विकल्प नीचे लिखा गया है, कौन सा सही होगा ये बताना है। तो चौहत्तर नंबर में जो पहला वाला कथन है वो आपका बिल्कुल सही है, यानी कि यहाँ पर आपका पहला कथन सही है, विकल्प ए वाला बिल्कुल सही है, ये दूसरा कथन हमारा गलत लिखा गया है। पचहत्तर नंबर चलते हैं, कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये आपको बताना है।
तो क्या सही हो सकता है पचहत्तर नंबर में? बी वाला देखिए, article two two six six में लिखा है धन विधेयक की परिभाषा, ये वाला बिल्कुल गलत है, बाकी के सारे आर्टिकल आपके बिल्कुल सही लिखे गए हैं। सेवेंटी सिक्स नंबर में कौन सा आर्टिकल बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो बच्चों का जो शोषण से संबंधित आर्टिकल टू फोर है, ट्वेंटी फोर, विकल्प डी वाला आपका सही रहेगा। सेवेंटी सेवन पर चलते हैं। मूल कर्तव्य कहाँ गए? स्वर्ण सिंह, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी की सिफारिश पर जोड़ा गया था, विकल्प सी आपका सही रहेगा। सेवेंटी एट नंबर पर चलते हैं। फटाफट आंसर बताइए, फटाफट प्रश्न को पढ़िए भैया, बोर नहीं होना, परीक्षा आपको देना। अगर आप यहाँ पर तीस मिनट का आप प्रैक्टिस सेट लगाने में ही बोर हो जाएंगे तो बहुत ही दिक्कत होने वाली है। आपका ये जो आर्टिकल है, आर्टिकल ट्वेंटी वन आपका बिल्कुल सही रहेगा। सेवेंटी नाइन नंबर में क्या आपका सही हो सकता है? सेवेंटी नाइन नंबर जो प्रधानमंत्री थे मैकडोनाल्ड थे, आपका बिल्कुल सही रहेगा। अंतिम सत्र कब आयोजित किया गया था संविधान सभा का? तो ये आयोजित किया गया था चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। इसके बाद छब्बीस जनवरी को इसकी घोषणा, संविधान गणतंत्र की घोषणा कर दी गई थी। एट्टी वन, एट्टी वन नंबर पर चलते हैं, इसका आंसर बताने की कोशिश करिए। इक्यासी नंबर में पहला उन्नीस सौ तिहत्तर की केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य के मामले में प्रस्तावना संविधान का भाग है, इस पर विवाद हो गया था। आ, ठीक है, बयासी नंबर पर चलते हैं। बयासी नंबर में आपको जोड़ा मिलान, आपको कौन सा कथन सही है कौन सा गलत है ये आपको बताना है। तो चलिए पढ़िए प्रश्न को और सही आंसर बताने की कोशिश करिए कि इनमें चार कथनों में कौन-कौन सा आपको सही है। धार्मिक स्वतंत्रता के बारे में ये लिखा गया है। तो बयासी नंबर का जो प्रश्न है उसमें आपका पहला वाला, दूसरा वाला और तीसरा वाला, ये तीनों सही है, यानी कि आपका कथन ए वाला, सॉरी पहला विकल्प आपका बिल्कुल सही है बयासी नंबर के प्रश्न के लिए। आगे बढ़ते हैं तिरासी नंबर पर। हाँ ठीक है, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नीति निषेध तत्वों में नहीं जोड़ा गया है, तो किसे नहीं जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन में, ये आपको बताना है। तो तिरासी नंबर में आपका सी वाला समान आचार संहिता सी वाला बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं छियासी चौरासी नंबर पर। इसमें क्या सही हो सकता है भैया? चौरासी नंबर में, चौरासी नंबर में बी आपका संसद सही हो सक हो है। पचासी नंबर पर आगे बढ़ते हैं। देर बिल्कुल भी नहीं लगाना है, जल्दी से विकल्प को पढ़ के, आ, पहले प्रश्न को पढ़ के फिर विकल्प पढ़ते जाइए और आंसर बताते जाइए। तो यहाँ पर उपयुक्त में से कुछ भी नहीं, यदि सरकार राज्य सरकार से पराजित हो जाए तो क्या होगा? उपयुक्त में से कुछ नहीं होगा, यानी कि कुछ हो नहीं सकता है। आगे बढ़ते हैं छियासी नंबर पर। छियासी नंबर में डी वाला विकल्प नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं है, हमें ए बी सी से ही हमारा काम चल जाएगा। छियासी नंबर में क्या सही हो सकता है?
जो सही नहीं है वही आपको बताना है। एक मिनट, जो सही नहीं है वही आपको बताना है। तो पहला वाला जो विधेयक है वो आपका सही है कि धन विधेयक संसद के दोनों सदनों में से किसी भी सदन में प्रस्तावित किया जा सकता है। ये वाला जो विकल्प है ये आपका गलत है और जो गलत है वही हमारा सही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं सतासी नंबर पर। सत्तासी नंबर में कौन सा विकल्प आपका सही हो सकता है? तो कोई कानूनी विधेयक संसद के किस पटल पर रखा जा सकता है? दोनों में से किसी भी पटल पर पहले लाया जा सकता है। विकल्प सी वाला आपका बिल्कुल सही है। अठासी नंबर पे आगे बढ़ते हैं। अठासी नंबर में आपको कूट मिलाना है। ये चार कथन है, चारों कथनों में कौन सा सही है ये आपको बताना है अठासी नंबर में। तो अठासी नंबर में आपका पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये चारों कथन सही हैं, यानी कि विकल्प डी आपका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, 89 नंबर पे आगे बढ़ते हैं। तो राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कहाँ से की जाती है? तो राष्ट्रीय आपातकाल की जो घोषणा की जाती है वो आर्टिकल 352 से किया जाता है। 90 नंबर पे आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसमें भी आपको बताना है कौन सा कथन सही है। तो ये बड़े-बड़े प्रश्न हैं, बार-बार छोटा करना पड़ता है, बार-बार बड़ा करना पड़ता है। चलिए बताइए, चार कथन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा आपका सही हो सकता है नब्बे नंबर के प्रश्न में। जल्दी हम लोग सौ नंबर पर पहुंचने वाले हैं, ज़्यादा अब बोर मत होइए। तो इसमें आपका भैया पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा चारों सही हैं, यानी कि विकल्प डी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा नब्बे नंबर के प्रश्न के लिए। ठीक है, चलिए इक्यानवे, इक्यानवे नंबर पे बढ़ते हैं। अब आपके जो दस प्रश्न हैं वो आपके बहुविकल्पी हैं, यानी कि जो आपके सिलेबस में लास्ट के दो तीन लाइनों में लिखा गया है उससे संबंधित प्रश्न है। तो इक्यानवे नंबर का जो हमारा आंसर होगा वो हमारा विकल्प सी दोनों होगा, यानी कि भौतिक तत्व और जैविक तत्व ये हमारा दोनों होगा, यानी कि विकल्प सी हमारा सही होगा। बानवे नंबर में क्या हो सकता है? वाटरमैन, वाटरमैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है राजेंद्र सिंह को। चलिए 93 नंबर में क्या आपका सही होगा? 93 नंबर में कार्बन डाइऑक्साइड होगा। ये कार्बन डाइऑक्साइड जो यही आपका ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए जिम्मेदार गैस है, तो कार्बन डाइऑक्साइड आपका विकल्प डी सही होगा। 94 नंबर में आपका क्या सही होगा? 94 नंबर में आपका लकवा, कैंसर, श्वसन तंत्र में समस्या, ये तीनों सही है, यानी कि उपरोक्त सभी आपका विकल्प सही होगा। 95 नंबर में क्या सही हो सकता है? फटाफट आप क्वेश्चन को पढ़िए। तो 95 नंबर में भी पहला, दूसरा, तीसरा ये तीनों सही है, यानी कि उपरोक्त सभी आपका विकल्प डी आपका बिल्कुल सही रहेगा। 96 नंबर से 96 नंबर में आपका क्या सही होगा, जरा विकल्पों को ध्यान से देख लीजिए। 96 नंबर में आपका सी वाला विकल्प बिल्कुल सही रहेगा। चलिए 97 नंबर पर बढ़ते हैं।
अब रुक जाइए यहाँ पर। 97 नंबर से हम लोगों के ऐसे प्रश्न स्टार्ट हो रहे हैं जो आपके शिक्षण से संबंधित हैं और आपके सिलेबस में शिक्षण से संबंधित जो सिलेबस है उसमें लिखा नहीं गया है कि इस प्रकार के प्रश्न आएंगे, लेकिन जो एक्सीड, ये जो आप प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं ये X-EED PUBLICATION से लगा रहे हैं, तो X-EED PUBLICATION में 4-5 प्रश्न आपके शिक्षण संबंधी दिए गए हैं। तो अगर आप इन प्रश्नों को सॉल्व करना चाहेंगे तो टेलीग्राम चैनल को जाइएगा, उसको टेलीग्राम चैनल को पहले ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। बहुत सारे लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं लेकिन टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं करते हैं, तो आप उसको पहले ज्वाइन कर लीजिएगा। ज्वाइन करने के बाद वहाँ पर इसकी पीडीएफ है उसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। जो आज वीडियो आने वाली है और जो कल वीडियो वाले आने वाली, सभी की पीडीएफ पहले ही हम लोगों ने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया है, जिससे आप डाउनलोड करके आराम से अपने प्रैक्टिस सेट को लगा सकें, सॉल्व कर सकें। तो इन सारे प्रश्नों को हम लोग छोड़ देते हैं, ठीक है। तो अब इस प्रकार से हम लोगों ने अगर यहाँ पर देखा जाए तो टोटल हम लोगों ने 100 प्रश्नों को सॉल्व किया, जिसमें से 2-3 प्रश्न हम लोगों ने छोड़ दिए हैं। आपने कितने प्रश्न सॉल्व किए हैं, उसमें से कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं, इसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा यदि आपके कोई मित्र जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं अथवा सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं अथवा यूपी टेट की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो उन्हें भी इस चैनल के बारे में बता दीजिएगा, जिससे, अ, उन्हें भी कुछ फ़ायदा मिल सके। अभी हम लोगों का यूट्यूब चैनल बहुत ही छोटा सा यूट्यूब चैनल है, ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं है, आप लोगों के सहयोग की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। इसके अलावा ये जो प्रयास किया गया है आप लोगों को प्रैक्टिस सेट देने का, जिसमें आप ही, अ, क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और आप ही आंसर बता रहे हैं, ये प्रयास कैसा लगा आप लोगों को, इसको कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और जो भी आपके पास सुझाव हो, शिकायत हो या जो कुछ भी आपको बताना हो वो कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी प्रैक्टिस सेट में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।